नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आज की हमारी वीडियो हमारे शिक्षा मित्र साथियों के लिए है। शिक्षा मित्र साथियों के लिए एक बहुत ही विशेष सूचना आई है। जैसा कि आपको अवगत है, शिक्षा मित्र साथियों को कोर्ट से कोई राहत नहीं मिली और इसके साथ साथ सरकार ने भी शिक्षा मित्रों के लिए कोई ज़्यादा नहीं किया। ऐसे में एक आशा की किरण जगी है, जिसमें एक रुपया महीना देकर शिक्षा मित्र के आश्रितों को बीस हज़ार पेंशन मिलेगी। आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि किस तरह से ये समिति कार्य करेगी, क्योंकि इसके लिए एक समिति बनाई गई है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, ये खबर आई है कानपुर से। किसी शिक्षा मित्र या शिक्षा मित्र से सहायक अध्यापक की सेवा काल में मौत होती है तो उसके आश्रितों को लाखों रुपए की मदद पेंशन की राहत मिल सकेगी। बस इसके लिए 50-50 रुपए का सहयोग करना होगा। यही नहीं, मात्र 20-20 रुपए की मदद से मृतक की बेटियों की शादी भी हो सकेगी। इसके लिए संगठन की ओर से सोमवार से शिक्षा मित्र केयर योजना शुरू की गई है। उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ के वरिष्ठ उपाध्यक्ष और शिक्षा मित्र केयर समिति के संस्थापक त्रिभुवन सिंह ने वेबसाइट www.scsup.in का उद्घाटन किया। पहले चरण में 20,000 सदस्य बनाने का लक्ष्य है। हालांकि टारगेट 1.24 लाख शिक्षा मित्रों को सदस्य बनाने का है। शर्त है कि जो शिक्षा मित्र से सहायक अध्यापक बने या वर्तमान में शिक्षा मित्र हैं, वह ही योजना के भागीदार बन सकते हैं। प्रत्येक सदस्य को हर वर्ष पचास रुपये फीस और तय शर्तों पर सहयोग राशि संबंधित खातों में डालनी होंगी। देखिए, काफ़ी अच्छा प्रयास किया गया है शिक्षा मित्रों के संघ की तरफ से, क्योंकि अभी सरकार की तरफ से उन्हें कोई मदद इस तरह की नहीं मिल रही है, इसलिए उन्होंने स्वयं ही एक संघ बनाया और काफ़ी अच्छा प्रयास किया गया। इसमें पचास रुपये पर साल एक शिक्षा मित्र को फीस जमा करनी होगी एक अकाउंट में, और उसमें कुछ सेवा शर्त होंगी और इसके साथ साथ किस तरह से एक समिति काम करेगी उसके बारे में जान लेते हैं। सदस्य की मृत्यु होने पर जो भी समिति का सदस्य होगा, अर्थात जो भी पचास रुपये प्रति वर्ष जमा करेगा, उसके नॉमिनी के खाते में सभी सदस्य पचास पचास रुपये ऑनलाइन ट्रांसफ़र करेंगे। जितने भी सदस्य होंगे पचास पचास रुपये ट्रांसफ़र करेंगे। पैंतीस दिन का लॉकिंग पीरियड होगा। यदि सदस्य अपनी बेटी की शादी करना चाहता है तो हर सदस्य उसे बीस बीस रुपये देगा।
इसका लॉकिंग पीरियड छः माह रहेगा। पारिवारिक पेंशन के लिए हर सदस्य को एक एक रुपये देना होगा। अगर वे चाहते हैं कि पारिवारिक पेंशन में भी भागीदारी हो तो उनके लिए प्रत्येक सदस्य को एक एक रुपया देना होगा। दो वर्ष तक परिवार को प्रति माह धनराशि मिलेगी। उदाहरण के लिए समिति के बीस हज़ार सदस्य हैं। मान लीजिए समिति अगर ये बनी बन गई है जैसे, तो अगर इसके बीस हज़ार सदस्य हो जाते हैं तो किसी शिक्षा मित्र की मृत्यु होने पर नामनी को दस लाख रुपए, बेटी की शादी पर चार लाख रुपए, परिवार को पेंशन के रूप में प्रतिमाह बीस हज़ार रुपये मिल सकेंगे। इसका लाभ किसको नहीं मिलेगा ये देख लीजिए। यदि कोई सदस्य की मृत्यु फांसी लगाता है, मान लीजिए कोई सदस्य इसमें फांसी लगा लेता है या आत्महत्या का प्रयास करता है, तो ऐसी स्थिति में कोई भी सहायता राशि उन्हें नहीं दी जाएगी। हालांकि इसका उद्घाटन बीएसए महोदय को किया करना था, लेकिन बीएसए महोदय ने इसका उद्घाटन नहीं किया। संघ के प्रांतीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष ने बताया कि तकनीकी कारणों से बीएसए ने वेबसाइट का उद्घाटन नहीं किया, तो एबीएसए सुशील कुमार की उपस्थिति में बीएसए कार्यालय में उद्घाटन किया गया। उन्होंने बताया कि 25 जुलाई 2017 के बाद से अब तक 4000 से अधिक शिक्षा मित्रों की मृत्यु हो चुकी है। 1 जुलाई से अब तक 25 शिक्षा मित्रों की मौत हो चुकी है। अब देखते हैं शिक्षा मित्र केयर फंड के जनपदवार प्रतिनिधि कौन होंगे। विवेक मिश्रा कानपुर, विनीत दीक्षित कानपुर, ध्रुव जायसवाल कानपुर, सुशील तिवारी फतेहपुर, जगवीर भाटी नोएडा, प्रदीप सैनी सहारनपुर, रमाशंकर राठौर बाराबंकी, किशोर राम गाजीपुर, ममता राज कासगंज, शंभुनाथ सिंह देवरिया, पदम सिंह संभल, पिंटू कुमार हापुड़, गौरव शुक्ला लखीमपुर, संत सतवंत राणा मुरादाबाद, मीना चौरसिया कुशीनगर, शैलेश यादव संभल, राजेंद्र सिंह हाथरस, नरेश कुमार सहारनपुर, सीमा कुमारी संभल, सूरज सक्सेना बरेली, पवन कुमार बिजनौर, शिवराज गौतम लखनऊ, अनिल विश्वकर्मा आजमगढ़, रीता देवी उन्नाव, मनोज पचौरी फिरोजाबाद, विजय प्रताप एटा और नरेश कुमार आगरा। इसके अतिरिक्त Omkar Singh legal adviser Lucknow high court bench और Ram Ramchandra Solanki legal adviser Allahabad high court. तो साथियों, ये सूचना थी हमारे शिक्षा मित्र साथियों के लिए। इसमें जो नाम दिए गए हैं उनसे आप संपर्क कर सकते हैं अपने जनपद के प्रतिनिधि से। इसके बारे में मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है क्योंकि मैं इस संघ से नहीं जुड़ा हुआ हूँ। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।